भारत और न्यूजी लेंड के बीच खेली जाने वाली टी ट्वेंटी और वंडे सीरीज के लिए हुआ भारत की खतरनाक स्काट का एलान और इस सीरीज के लिए भारत के कई हुआ खिलाडियों को मिला है मौका स्वागत है दोस्तो हमारे यूटूब चैनल किरिकेट न्यूज स्पेस में दोस्तो इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि भारत और न्यूजी लेंड के बीच खेले जाने वाली तीन-तीन मैचों की रोमान चक्टी ट्वेंटी और वंडे सीरीज कब खेली जाएगी और कहां खेली जाएगी इस सीरीज के लिए भारते टीम घोसित हो चुकी है और भारते टीम किन 15 खिलाडियों के साथ मैदान में उतरने वाली है सब कुछ बताएंगे आज की इस वीडियो में लेकिन उससे पहले अगर आप भी चाहतें कि भारते टीम न्यूजी लेंड को उसी की सरजमी पर धूल चटा दे तो इस वीडियो के एक लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बिल नोटिफिकेशन आउन कर लें तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों टी 20 वर्टकप के बाद भारते टीम नीजूलेंड का दौरा करने वाली है जहां पर भारते टीम को 3 टी 20 और 3 वंडे मैचों की सीरीज खेलनी है और BCCI ने आज साम को इस सीरीज के लिए वंडे और टी 20 स्कौर्ड का एलान कर दिया है आपको बता दे कि भारते टीम को 18 नॉमबर से 22 नॉमबर के बीच में 3 टी 20 मैच खेलने है और उसके बाद 25 नॉमबर से 30 नॉमबर तक भारत और नीजूलेंड के बीच वंडे सीरीज खे तो वहीं पर वंडे सीरीज के लिए सिखरदवन को कमान सोपी गई है तो चलिए आपको बताते हैं नॉजिलेंड के खिलाफ T20 और वंडे सीरीज के लिए भारते टीम स्कौर्ड के बारे में तो पहले अगर बात करें T20 स्कौर्ड के बारे में तो हर्दिक पांडिया कप्त जराएंगे और बात करें वंडे सीरिज के लिए भारते टीम स्कौाट के बारे में तो सिखर धवन कप्तान, रिसब पंतूप कप्तान, उसके बाद दीपक हुड़ा, सुरुकुमार यादव, सुरे साहियर, संजु सैंसन, वासिंग्टन सुंदर, सर्दु ठाकूर, सहबाज जैमद, युजुएंदर चहल, कुल्दीप यादव, अर्सदीप सिंग, दीपक चहर, कुल्दीप सेन और उम्रान मलिक, दोस्तों अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा तो ज्यादा से ज्यादा से शेयर करें, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद झाल